वैदिक जोति शास्त्र में ग्रह नक्षत्रों की चाल का विशेश महत्व होता है ग्रहों की चाल से जहां व्यक्ति के जीवन पर शुब या अशुब रभाव पड़ता है तो वही नक्षत्रों की गड़ना से व्यक्ति के सौभाव और जीवन सैली पर असर पड़ता है मिरक शीरा नक्षत्र में प्रवेश करने से पांच राशियों को बड़ा वित्य लाब मिलेगा तो आईए जानते हैं कि देव गुरु ब्रहस्पती के नक्षत्र परिवर्तन से किन किन राशियों के जीवन में बड़ा बदलाव होगा इसमें पहली राशी है मेश राशी देव गुरु ब्रहस्पती के नक्षत्र परिवर्तन के दोरान मेश राशी वालों के दूसरे भाव में गुरु का गोचर होगा इस गोचर के प्रभाव से आपको हर एक काम में सफलता मिलेगी और आए के नए श्रोत खुलेंगे आफिस में आपके काम की सरहाना होगी नए प्रोजेक्ट आपके हाथ लगेंगे आपकी आर्थिक स्थिती अच्छी रहेगी और आपको आए के कई साधन मिलेंगे नौकरी चाहने वालों के लिए भी ये नक्षत्र गोचर सफल हो सकता है इसमें दूसरी राशी है व्रिषब राशी गुरु ग्रह का नक्षत्र परिवरतन व्रिषब रशी के लगन भाव में होने जा रहा है इसके शुव प्रभाव से आपके रिष्थे में आपको लाब मिलेगा और जीवन साथी की आपकी तलाश भी पूरी होगी आपको आर्थिक लाब हो सकता है और आपकी आए में भी विविद्धी हो सकती है ये उन जातकों के लिए अच्छी खबर होनी चाहिए जो लंबे समय से विदेश यात्रा के बारे में सोच रहे हैं जो लोग अपने स्वास को लेकर चिंती थे उनकी चिंता दूर हो सकती है और उनके स्वास में सुधार होगा इसमें तीसरी राशी है कन्या राशी प्रहस्पती का नक्षत्र परिवर्तन कन्या राशी वालों के लिए उनके नवे भाव में होने जा रहा है इस गोचर के प्रभाव से आपको अचानक धनलाब होगा आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में काम्याब होंगे व्यापार में आए के नए अफसर खुलेंगे पेतन में वृद्धी होगी और पदोनिती मिलने की भी संभावना है अगर आप शेयर बाजार में निवेश कर रहे हैं तो भविश्य में अच्छे रिटर्न की उम्मीद आपको मिल सकती है इसमें अगली राशी है व्रिष्टिक राशी गुरू का नक्षत्र परिवर्तन व्रिष्टिक राशी वालों के सब्तम भाव में होगा इस गोचर के प्रभाव से आपको करियर के लिए अच्छी ख़बर प्राप्त हो सकती है इस अबधी में आपके जीवन में लंबे समय से चली आ रही समस्याओं का अंध होगा आपको किसी और से अच्छी नौकरी का प्रस्ताव मिल सकता है इस दोरान आप अपने वेबसाय के विकास के बारे में सोच सकते हैं आपका लंबे समय से रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है इसमें अगली राशी है मकर राशी मकर राशी के जातकों पर गुरू ग्रह की विशेश क्रिपा बनी रहेगी गुरू के नक्षत्र गोचर के दोरान गुरू आपके पांचवे भाव में गोचर करेंगे आपको सुक सहयोग मिलेगा अगर लंबे समय से जीवन साती के साथ आपके रिष्टे तनाव में है तो अब समस्या दूर हो जाएगी आपको भाग्य का पूरा सा योग मिलेगा नौकरी पैशा, लोगों के लिए ये समय अनुकूल रहेगा आपके लिए कमाई के नए रास्ते पुलेंगे लंबे समय से चली आ रही कानूनी कारवाही आपके लिए जल्द समाप्त होती नजर आ रही है तो इस प्रकार से गुरू के नक्षत्र गोचर से पांच राशी के जातकों को लाब पहुंचने वाला है यदि आपके बन में वीडियो से संबंदीत कोई प्रेश्न है तो हमें कमेंट करकर जरूर बताएं धन्यवाल